गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आ जाओ सभी, आपकी एक और क्लास शुरू हो चुकी है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने PVR study में। साथियों, ये आपकी चौथी क्लास होगी और वो कैसे, दो चर राशि में रैखिक समीकरण वाली चौथी नंबर क्लास। एक्सरसाइज चल रहा है थ्री पॉइंट वन से लेकर के three point five six seven जितना भी है पूरा देखेंगे। तो थ्री पॉइंट टू चल रहा है अभी, कौन सा है ये थ्री पॉइंट टू, जिसमें हम क्वेश्चन नंबर टू तक पढ़ चुके हैं। साथियों, क्वेश्चन नंबर थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर ये दोनों एक जैसे हैं। इनमें क्या बताना है, संगत और असंगत। ध्यान से देखना, बहुत अच्छे से बताएंगे, कंफर्म समझ में आएगा। ये संगत और असंगत बताना है। कह रहा है कि दो समीकरण दिए गए हैं, इन्हें चेक करिए कि संगत हैं कि असंगत हैं। अगर संगत हैं तो इनको ग्राफीय विधि से हल भी करिए। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरा लफड़ा। ये ध्यान से देखना, पूरा क्लास को देखना, और जो नए छात्र छात्राएं जुड़े हैं वो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। और मित्रों, अगर इस क्लास को आप PVR study for basic and DElEd वाली क्लास पे देख रहे हैं चैनल पर, तो आप PVR study for tenth and twelfth courses, NCERT courses इस चैनल पे आ जाएं, ठीक ना, क्योंकि PVR study के तीन चैनल चलते हैं, याद रखना, अभी बताऊंगा लास्ट में, क्लास देखो पहले। तो इस समीकरण को आप इस रूप में लिखोगे और दूसरा वाला जो समीकरण है इसे भी क्या करोगे आप, इस रूप में लिखोगे। कहने का मतलब समझना, ये समीकरण एक बन गया, ये समीकरण दो बन गया। अब इनकी आप तुलना करोगे, और किससे तुलना करोगे, A one X plus B one Y plus C one equal zero वाला जो आप अभी तक करते आए हो ना, उसी से इसकी कंपेयर करोगे, ठीक ना। अब लिखिए, नई लाइन से लिखिए, दोनों में मैं पार्टीशन कर देता हूँ, टेंशन मत लो। अब लिखिए समीकरण एक की, समीकरण एक की A one X plus B one Y plus C one equal zero से तुलना करने पर, तो जब इसकी तुलना करोगे तो आप ध्यान दो, तो ए वन का मान तो यहाँ कुछ है नहीं, गुणांक कुछ नहीं तो वन होगा। बी वन का मान भी कुछ नहीं है, गुणांक क्या है, वन है, यानी कि ए वन का मान क्या होगा प्रिय मित्रों, ए वन एक होगा, बी वन क्या होगा, एक होगा, और सी वन निकालोगे तो क्या होगा, देखो यहाँ सी वन का मान क्या हो जाएगा, इससे माइनस फाइव, यानी कि सी वन क्या है, माइनस फाइव। ध्यान देना, अगला देखना, अब लिखो इसको समीकरण दो की, समीकरण दो की A two X plus B two Y plus C two equal zero से तुलना करने पर, जल्दी लिखो, समीकरण दो की A two X plus B two Y plus C two equal zero से तुलना करने पर। चलो कर लेते हैं। यहाँ पर ए टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ टू है, और बी टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ माइनस टू है, और सी टू बराबर क्या आएगा, देखो यहाँ माइनस दस है।
तो ये हो गया साथियों A one A two B one B two C one C two सब आ गया। अब चलिए हम आगे देखते हैं क्या होती है कहानी जो हम आपको सुनाते हैं जुबानी। इसके पहले हमने आपको बताया था कि जब A one A two B one B two C one C two सभी बराबर होंगे तब क्या होंगे, कंडीशन बताया था, बताओ कमेंट करके। अगर ए वन ए टू बराबर हैं लेकिन इनके बराबर सी वन सी टू नहीं है तब क्या होगा, कंडीशन बताओ। मैंने पिछली क्लास में बहुत अच्छे से बताया है। और जब A one A two B one B two C one C two कोई ना बराबर हो तब क्या होगा, एक मैं बता देता हूँ, जब A one A two B one B two और सी वन सी टू कोई भी आपस में बराबर नहीं होंगे तो रेखाएं क्या करेंगी, प्रतिच्छेदित करेंगी, ठीक है ना। नोट कर लो जल्दी से इसको, इतना हो गया। फिर चलिए आगे चलते हैं। अब ध्यान देना, अब इसको हम ट्राई करेंगे। अपना मुख्य रूप जो है वो क्या है, यहाँ पे लिखो, चूंकि अब संगत असंगत चेक करेंगे तो संगत असंगत चेक करने के लिए आप लिखोगे A one upon A two, निकाल लो इसको, A one one A two क्या है जल्दी से बताओ, कुछ तो करो यार, लिखा है सामने ना ये टू, ठीक, ओके। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना ए टू जो लिखा गया है वो प्लस टू, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं ना, नो इशू, ओके। चलिए ठीक है, अब बी वन बी टू निकालो पहले। अभी तो मैंने एक एक मान निकाला था यार, पहले इसको निकाल लेता हूँ तब। B one B two, B one देखो वन है और बी टू की बात करेंगे तो माइनस टू है, और देखना C one C two, C one और सी टू। अच्छा बी वन का मान क्या आया था, यक्स प्लस वाई, यही है कि माइनस में है, देख लो आप सभी मिला लो, नहीं तो बाद में चिन्ह वाला लफड़ा फंस जाता है ना। एक्स प्लस वाई ही था, प्लस में ही था, ओके कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। तो आप निकाल लो इसको। हम्म आ, यार बी टू का मान मैंने माइनस में लिखा है ना, ठीक है ना, बी टू का मान माइनस में लिखा है, सो एक मिनट रुकना, ये टू आई है ना, देखो यही टू आई तो मैंने यहाँ लिखा था, ये टू एक्स है, ये दस है, इधर आया तो माइनस हुआ, लेकिन ये टू आई माइनस कैसे होगा, ये माइनस नहीं होगा। इसको आप ऐसे एक लाइन खींच के प्लस कर लो बस, बाकी कुछ नहीं करना, माइनस को प्लस करने में आसान होता है, ठीक। तो इस तरह से आपका ये भी मान क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। सी वन सी टू की बात देखो, सी वन का मान माइनस पाँच है और सी टू का मान माइनस दस है। देखो बहुत ध्यान देना पड़ता है, नीचे ऊपर दोनों में माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा और पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस। यहाँ पर आपको एक बात नज़र आ रही होगी, A one A two B one B two और सी वन सी टू तीनों बराबर है, तीनों बराबर है ना। जल्दी से नोट कर लो इतना, उसके बाद मैं आगे बताता हूँ क्या होगा। आप जल्दी करो वीडियो को रोक करके या फिर स्क्रीनशॉट ले लो तुरंत, बहुत जल्दी फटाफट बिना देर करे हुए जल्दी करिए। हो गया ना?
जब तीनों बराबर हैं तो क्या होगा, आगे लिखना, A one equal A one upon A two equal B one upon B two equal C one upon C two आ गया, आपने देख लिए सब बराबर आ गया। अब नीचे लिखोगे अतः समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे। अगर ऐसी स्थिति आती है तीनों बराबर होते हैं तो समीकरण युग्म के अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, और अतः क्या लिखोगे इसके आगे, इसलिए समीकरण युग्म क्या होंगे, संगत होंगे। अब नीचे लिखना, अब रेखा, पहला समीकरण क्या था, x plus y equal five है ना, x plus y equal five से, चाहे तो लिख लो समीकरण लिख लो चाहे रेखा लिख लो से। यहाँ से ध्यान देना, अगर यहाँ से x निकालोगे तो ये पाँच माइनस वाई आएगा, क्या आएगा, पाँच माइनस वाई आएगा। अब लिखो y बराबर एक दो तीन क्रमशः, ठीक ना, ब्रैकेट में लिख लो क्रमशः रखने पर। तो देखिए ध्यान देना, अगर आप इसमें y का मान अलग अलग रखोगे तो x के मान अलग अलग आएंगे। तो साथियों चलो रख लेते हैं, x इक्वल पाँच माइनस वाई है, तो y का मान जब एक रखोगे तो x का मान क्या आएगा, ध्यान देना, पाँच माइनस एक तो x का मान क्या आएगा, चार आएगा। Y का मान कितना रखा था, एक रखा था, y का मान एक रखा तो x का मान क्या आया, चार आया। ध्यान देना y इक्वल टू रखने पर क्या होगा, इसी में रखना है ना, तो x बराबर पाँच माइनस वाई की जगह पर दो रख दिया इसमें, तो x का मान क्या आ गया, तीन आ गया। इसी तरह से और भी कर लो, y इक्वल तीन रखने पर देखो जब इसमें y का मान तीन रखोगे ना तो भाई पाँच में से तीन घट जाएगा, दो आ जाएगा, यानी x का मान क्या आएगा, दो आएगा। अब देखो यहाँ पर तीन बिंदु मिल गए मित्रों, तीन बिंदु मिल गए। पहला ए बिंदु क्या मिला, x कामा वाई इक्वल चार कामा एक। दूसरा बिंदु मिला है x कामा वाई इक्वल तीन कामा दो। तीसरा मिला है x कामा वाई इक्वल दो कामा तीन। जल्दी से इन बिंदुओं को लिख लो फटाफट, इतना फिर आगे लिखना, बहुत जल्दी करिए फटाफट, तुरंत नोट करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए या फिर वीडियो को रोक करके लिखिए, जल्दी करें। जो बिंदु आए थे उनको आगे लिख लेंगे हमें कुछ इस तरह से। अतः दिए गए समीकरण एक से प्राप्त बिंदु चार कामा एक, बी जो है दो कामा दो और दो कामा तीन है, अतः इन्हें हम या फिर जिसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, बोलो लिख सकते हैं ना, y लिखा है, इधर लिखा है x equal five minus y, तो ये मान आए हैं। अब चलो इनको ग्राफ पे दिखा दो बस, ठीक ना। अब लिखिए ग्राफ पे इसको दिखाइए, जिसे आप लिख लेंगे, क्या लिखा है, आलेखित करना। ये देखो ये ग्राफ है जिसे आप जानते हो बहुत अच्छे से, है ना साथियों। वो यक्स है, ये यक्स डैश है, ये वाई है, ये वाई डैश है, ठीक ना। मान कितना तक रखोगे, देखो अधिकतम मान तीन आया है, बस ज़्यादा नहीं रखना है। तो चलो रख लेते हैं वन टू थ्री, ये माइनस वन माइनस टू और minus three, minus one minus two और माइनस थ्री। ये देखो यहाँ पे तो जीरो होगा, ये वन इसके लिए है, यहाँ पे होगा वन टू थ्री। ध्यान देना कैसे बनेगा, चार कामा एक का मतलब हुआ मित्रों कि यक्स का मान चार है, वाई का मान एक है, यक्स पर चार बिंदु चलना है। तो यार थोड़ा सा और बढ़ा लो, ये देखो चार भी हो गया, चलो और प्लस में ही चलना है। तो यक्स पर चार बिंदु चलेंगे तो हम यहाँ आ गए, वाई पर एक कह रहा है, एक मतलब थोड़ा सा ही ऊपर जाना है, कहने का मतलब यहाँ कहीं है चार कामा एक। ध्यान देना ये बन गया चार कामा एक। अगला कह रहा तीन कामा दो, एक्स पर तीन चलना है मतलब यहाँ, वाई पर दो चलना है मतलब यहाँ। अरे ऐसे ना, ये ऐसे, तो ये तीन कामा दो हो गया। बहुत ध्यान से समझना। अगला बिंदु है दो कामा तीन, एक्स पर दो और वाई पर तीन, तो एक्स पर दो यहाँ पे होगा, वाई पर तीन मतलब यहाँ पे होगा, तो ये ऐसे जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या आएगा दो कामा तीन। तो साथियों इस तरह से आपका ये ग्राफ बन के रेडी हो चुका है, जिसे आप तैयार कर लिए। ये ऐसे आप मिला दोगे तीनों लाइनों को काटती हुई और सीधी एक रेखा निकल जाएगी प्यार से, ऐसे एकदम सीधा जाएगा ये, कैसे एकदम सीधा ऐसे मिलाओगे पटरी से तो आ जाएगा, ठीक ना। तो ये हुआ आपका ग्राफ। इसे आप चाहो तो काट भी सकते हो ऐसे ले जा करके, ऐसे मतलब देखो प्रतिच्छेदित किया कि नहीं किया इसने, क्या किया, प्रतिच्छेदित किया। अगर एक सीधी रेखा आराम से खींचोगे स्केल रख के तो पूरा आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। <clears throat> मतलब वो क्या करेगी, उसको प्रतिच्छेदित करेगी, है ना। नोट कर लीजिए जल्दी से। तो ये आपका जो <clears throat> चौथा क्वेश्चन था, तीसरा था, उसका सारा सोल्यूशन इसमें हो चुका है। इसी तरह से हम अगला क्वेश्चन भी कर ले जाएंगे। समीकरण को हल करना, वो भी कौन सी विधि होगी, प्रतिस्थापन विधि। प्रतिस्थापन विधि साथियों होता है, एक होता है विलोपन विधि। देखिए विलोपन और प्रतिस्थापन में काफ़ी अंतर होता है, लेकिन प्रतिस्थापन बोले या प्रतिलोपन बोले, प्रतिलोपन और प्रतिस्थापन का मतलब एक ही होता है। ध्यान देना इसमें क्या करेंगे, एक्सरसाइज 3.3 का ये पाँच मतलब आ, क्लास है और ये जो चैप्टर चल रहा है आ, दो चर राशि में रैखिक समीकरण वाला, वो उसका पांचवा भाग है ये। इसमें साथियों क्या करते हैं, जो दो इक्वेशन दिया होता है इसमें से कोई एक समीकरण पकड़ते हैं और उसमें से यक्स या वाई किसी एक का मान निकाल लेते हैं। जैसे देखना इधर, जैसे इसमें समीकरण जो ये पहला था, ये समीकरण दूसरा था, तो इसमें दूसरे समीकरण से हम यक्स का मान निकाल लेते हैं। तो यक्स इक्वल क्या हो जाएगा, ये फोर पहले से, वाई इधर जाएगा तो इधर माइनस है इधर प्लस का हो जाएगा। तो देखो ये क्या हो गया, यक्स का मान आ गया ना।
इसके समीकरण तीन लिख सकते हैं इसके आगे समझने के लिए, ठीक ना। अब क्या लिखोगे आप, आगे क्या लिखोगे, देखो इतना करने के बाद में आप क्या करोगे, नीचे लिखो, आ, अगला लिखिए, क्या लिखेंगे, देखिए पहले कुछ तरीका भी समझ लीजिए इसमें क्या कैसे करना होता है। मतलब तो आप समझ गए होंगे हमारा जो कहना है, लेकिन इसमें आप अगर थोड़ा लिख लेंगे तो अच्छा होगा। इसको लिखने के पहले ब्रैकेट में बीच में आप लिख लेंगे प्रतिलोपन या फिर प्रतिस्थापन विधि से, प्रतिस्थापन विधि से, और कोष्टक में लिख देना समीकरण दो से, समीकरण दो से। मतलब समझ में आया, दोनों समीकरण लिख लिया, उसके बाद लिख देना प्रतिलोपन विधि से, कोष्टक में लिख देना समीकरण दो से, या नीचे भी लिख सकते हो, तो समीकरण दो हो गया। अब देखिए यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन से जो आया है यक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, किसमें रखेंगे अब ये मान, समीकरण एक में। चलो ठीक है, समीकरण एक बताओ क्या लिखा है इसमें, ध्यान देना, ये है ना यक्स प्लस वाई इक्वल क्या है, फोर्टीन है। तो मित्रों यहाँ पर यक्स का मान दिया है ना, तो चलो यक्स की जगह पर रख दो फोर प्लस वाई, और ये प्लस वाई पहले से है इक्वल वन फोर फोर्टीन। ध्यान से देखना, नीचे नहीं समझ में आ जाएगा तो तुरंत पूछ लेना, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना। तो यहाँ से मित्रों इसे आप ऐसे लिखोगे क्या, ये जुड़ जाएगा वाई वाई, तो four plus two y equal fourteen, ठीक ना, इतना क्लियर है। तो अब यहाँ ऊपर लिखना, ऊपर यहाँ लेके चलना, देखो कहाँ तक चलता है। यहाँ पर आप क्या लिखोगे, यहाँ पर आप लिखोगे two y equal fourteen minus four, क्योंकि फोर उधर जाएगा तो सब ट्रैक हो जाएगा। तो यहाँ पर फाइनल में y इक्वल ये टेन अपान क्या हो जाएगा टू, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी फाइव, y का मान पाँच आ गया ना। पहला स्टेप में इतना करना, फिर दूसरा स्टेप में ये हो गया। अब क्या करोगे, देखो तीसरा स्टेप इधर साइड में करना, इधर साइड में दिख रहा है ना। अब लिखिए y का मान क्या करोगे, देखो y का मान आ गया ना। अब ये y का मान आप रख दोगे, किस में रख दोगे, किसी भी एक समीकरण में रख सकते हो। किस में रखेंगे, ध्यान देना, समीकरण एक में रख दीजिए या दो में रख दीजिए, किसी में भी रख दो आ जाता है वैसे, लेकिन रूल की जो होता है समीकरण अगर दो को हमने इधर उधर करके निकाला था मान, तो एक में रखते हैं। चलिए रख लेते हैं। देखो इसमें बुक में भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका आंसर यही आ रहा है ना। चलिए रखते हैं, ठीक है, ओके।
किसी में भी आप रख लो y का मान, आप लोग लिख लीजिए, मैं नहीं लिखूं या ना लिखूं, लिखिए y का मान समीकरण एक में रखने पर, चलो एक ही में रख दो, x plus y equal fourteen, किसी में भी रख दो, चाहे एक में रखो चाहे दो में, वही आएगा। Y का मान पाँच है तो x प्लस पाँच बराबर चौदह, तो x बराबर चौदह माइनस पाँच, x बराबर नौ आ गया ना, नोट कर लो जल्दी से। x का मान नौ आ गया और y का मान क्या आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया पहला तरीका, पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा देखना इसमें से क्वेश्चन साथियों, इस तरह से आप जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं सभी कर लेना। ये है आपका विधि जो आपने सीख लिया। देखिए स्टूडेंट्स, इसमें का जो दूसरा ही क्वेश्चन दिया गया है इसे ध्यान दीजिए, ये थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है आपको, देख के डर लग रहा होगा ना। इसमें भी एस और टी का मान निकालना है। देखो जो दूसरा समीकरण है इसे आप सिंपल में बना सकते हो मल्टीपल करके। कैसे, देखो ऐसे दो का इसमें गुणा कर लो तो ये हो जाएगा टू एस, थ्री का टी में करोगे तो थ्री टी अपान ये टू थ्री जा सिक्स इक्वल सिक्स। सिंपल समीकरण में बना लो इसे, तो two S minus three T equal इसके नीचे एक लिख के तिरछा गुणा कर लोगे तो ये छत्तीस हो जाएगा। अब देखो ये रियल में समीकरण दो बन गया, ठीक ना, समीकरण दो ये बन गया और समीकरण एक क्या है, ये ऊपर वाला है, समझ रहे हो ना। अब ये दो समीकरण है, एक है, कर लोगे ना जैसे मैंने बताया था। इसमें से आप ऐसे कर लो ना यार, देखो इसमें सिंपल सी बात है, इतना करने के बाद आप लिख दो समीक प्रतिलोपन विधि से या प्रतिस्थापन विधि से, और यहाँ से निकाल लो यस इक्वल, तो यस इक्वल हो जाएगा थ्री प्लस टी और ये समीकरण तीन बन जाएगा। फिर क्या करना, यस का मान समीकरण दो में रख देना, रख के हल करोगे टी का मान आ जाएगा, जो टी का मान आएगा समीकरण एक में रखना, इस तरह से आपको सारे मान मिल जाएंगे, ठीक ना। तो बात समझने की कोशिश करिए, अगर नहीं समझ में आए तो वीडियो को इसको फिर से देख लीजिए स्टार्टिंग से, एकदम क्लियर हो जाए। और हाँ, एक बात और बता दें, अगर आप इस क्लास को PVR study प्रयागराज पर देख रहे हैं तो ये आपकी एनसीईआरटी सोल्यूशन वाले चैनल पे क्लास चलेगी हर दिन सुबह आठ बजे से। ऊपर देखो चैनल का नाम लिखा गया है, चैनल का नाम है PVR study 3.0 NCERT solution. इस चैनल पर आपको पूरा कंप्लीट टेंथ का एनसीईआरटी मिलेगा, इसलिए आप PVR study प्रयागराज पर अगर देख रहे हैं या यूट्यूब के अलावा फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप यूट्यूब पर जा कर के PVR study 3.0 यानी कि चैनल नंबर तीन को सब्सक्राइब करें, या फिर आप मैथ आसान है लिख कर सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पर, तो वहाँ से भी हो सकता है आपको ये चैनल मिल जाएगा, लेकिन नाम यही रहेगा, PVR study 3.0 ही रहेगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देखिए अगले सवाल की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं, ध्यान देना, बहुत ही आसान है ये। कह रहा है कि two x plus three y equal eleven और two x minus four y equal minus twenty four को हल कीजिए तथा इसमें यम का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y equal m x plus three है। तो ये नीचे जो दिया गया है इससे बिल्कुल ना घबराना, इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, यक्स और वाई का मान रख देना है बस। यक्स और वाई का मान इन दोनों समीकरण से मिलेगा। तो चलो हम लोग हल करते हैं। समीकरण एक है two x plus three y equal eleven है, लिख लिया। समीकरण दो लिख लो, टू एक्स माइनस का फोर वाई इक्वल माइनस का ट्वेंटी फोर। बहुत आसान है, ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है। चलिए समीकरण एक से लिखते हैं, नीचे लिख लो प्रतिस्थापन विधि से, और उसके नीचे चाहे लिख लो समीकरण एक से, ठीक ना। अब प्रतिस्थापन विधि अप्लाई करेंगे समीकरण एक में, तो टू एक्स प्लस तीन वाई इक्वल इलेवन है ना। यहाँ से साथियों हम निकालेंगे क्या, बोलो क्या निकालेंगे। यहाँ से हम किसी एक का मान निकाल लेंगे, चाहे एक्स का मान निकाल लेंगे चाहे वाई का। तो हम यहाँ से चलो एक्स का मान निकालते हैं, तो क्या होगा इलेवन माइनस तीन वाई, क्योंकि तीन वाई उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। और ये अगर यहाँ पर आप ध्यान दो तो दो के साथ जो गुणा में है, और सॉरी एक्स के साथ दो, वो ऐसे हो जाएगा। तो ये हो गया एक्स का मान, ये क्या हो गया, एक्स का मान हो गया। अब ध्यान देना दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, लिखिए यक्स का मान समीकरण किसमें रखोगे। देखिए हमने एक को तोड़ा मरोड़ा है ना, एक से ही तो एक्स निकाला है, तो दो में रखेंगे। दो में रखने पर तो चलिए दो समीकरण क्या है, टू एक्स माइनस का फोर वाई इक्वल माइनस का ट्वेंटी फोर। चलो रख देते हैं, बहुत आसान है यार। यक्स का मान देखो, केवल यक्स की जगह पर चेंजिंग करना, तो ये हो जाएगा टू इंटू यक्स की जगह पर इलेवन माइनस तीन वाई अपान टू और माइनस का फोर वाई इक्वल माइनस का ट्वेंटी फोर। कितना आसान है ना। अब जरा ध्यान दो, अगर ये कोष्टक खुलेगा तो ऊपर गुणा होगा और ये भी टू ये भी टू, ये कट जाएगा। ये लो इलेवन माइनस तीन वाई और माइनस का चार वाई इक्वल कितना हो जाएगा, माइनस का चौबीस। देखो ये जुड़ जाएगा, सात वाई इक्वल माइनस चौबीस हो जाएगा। यहाँ से आप वाई का मान निकाल लोगे। इसको नोट कर लिए हो तो मैं मिटा देता हूँ, जल्दी करो तुरंत। जो नहीं लिखे हैं तुरंत लिख लें, वीडियो को रोक लें स्क्रीन पर टच करके और जल्दी से लिख लें, मैं साइड में मिटा रहा हूँ, ठीक ना। तो रोक रोक के आप सभी लिखा करिए और आगे बढ़ा करिए। पहला स्टेप हो गया।
देखो यक्स का मान आ चुका है आपके सामने। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप PVR Study के तीनों चैनल में से चाहे जिस पर देख रहे हैं उसे तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। चैनल नंबर तीन पर यह क्लास चलती है, ठीक ना, रेगुलर कंप्लीट चैनल नंबर तीन पर ही होगी, जिसका नाम है PVR study three point zero N C E R T solution. अगर आप PVR Study प्रयागराज पर हैं तो PVR study three point zero N C E R T solution इसे यूट्यूब पर ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ से क्या होगा, यहाँ से y का मान निकालोगे तो ये हो जाएगा माइनस का सात वाई इक्वल माइनस का चौबीस, इलेवन उधर जाएगा माइनस का क्या हो जाएगा इलेवन हो जाएगा, इधर प्लस है उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। यहाँ से y बराबर निकालोगे, इसे जोड़ लो पाँच तीन, ये माइनस का सात और ये माइनस का आएगा, कुल मिलाकर के y का मान पाँच आ गया। कितना आ गया, पाँच आ गया। अभी x का मान फाइनल नहीं हुआ था, याद रखना कि हुआ था फाइनल नहीं हुआ था ना, अटक गया था आधा तिहा, है ना। तो चलिए अब क्या लिखेंगे हम, इसको लिख लिया तो अब इधर मिटा रहा हूँ। अब लिखिए y का मान किसमें रखूं मैं, किसी में भी रख दो। अब देखो ये तो ऐसे एक में रख के निकला था मान कि दो में, किस में रख के निकला था y का मान, समीकरण दो में रख के निकला था ना, अभी समीकरण दो में रखा था तो इसे एक में रख दो। लिखिए y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो साथियों जब y का मान समीकरण एक में रखोगे, देखो ये टू एक्स प्लस तीन वाई इक्वल इलेवन था, y का मान पाँच आया है तो टू एक्स प्लस तीन गुणे पाँच इक्वल इलेवन। यहाँ से यक्स बराबर निकालोगे ग्यारह माइनस पंद्रह हो जाएगा, और क्यों हो जाएगा आप समझ गए हो, है ना, क्योंकि ग्यारह ये पहले से है, ये तीन पच्चीस पंद्रह हो जाएगा। तो यक्स बराबर ये देखो यहाँ पर दो इधर से जाएगा उधर हो जाएगा, उसमें भाग में घटा लो ग्यारह चार पंद्रह माइनस का चार आएगा बटा दो, काटोगे तो माइनस का दो आएगा, यानी यक्स का मान माइनस दो आया और y का मान क्या आ गया, पाँच आ गया। नोट कर लो जल्दी से, इतना जल्दी से लिखो, उसके बाद आगे बात करते हैं। देखिए साथियों इसके आगे क्या होगा, इसके आगे इसमें जो यम वाली बात कर रहा था ना, अब यम का मान ज्ञात करने के लिए आ, क्या करेंगे, यक्स और वाई का मान रख देंगे। चलिए इतना हो गया ना स्टेप, नोट कर लो फट से। अब इधर चलते हैं। देखो जैसे मैं स्टेप बाय स्टेप लिख रहा हूँ बीच में लाइन खींच के ना, तो आपको लाइन नहीं खींचना है। अगर आपका पेज पतला सा है तो आप इसे नीचे ऊपर लिखते जाओ एक तरफ से, बस ध्यान देना। अब लिखिए यम का मान ज्ञात करने के लिए, यम का मान ज्ञात करने के लिए यक्स और वाई के मानों को, यम का मान ज्ञात करने के लिए यक्स और वाई के मानों को y equal m x plus तीन में रखने पर, तो चलो रख दो। आ, देखो ध्यान देना, बहुत गौर से समझना। Y का मान पाँच आया था, पाँच रख दो। यम यक्स का मान कितना आया था साथियों, यक्स का मान हमें आया था अभी माइनस दो, तो ये हो गया माइनस का दो, ठीक, और ये प्लस का तीन। अब यहाँ से पाँच और तीन को इधर लाओगे तो माइनस हो जाएगा और ये माइनस का दो यम, इस तरह से इसमें से जब घटाओगे तो दो आएगा, इक्वल क्या होगा, माइनस का टू एम। तो यहाँ से इसे हम लिख सकते हैं टू अपान ये माइनस का टू इक्वल यम, काटोगे तो माइनस वन इक्वल यम, यानी कि यम का मान कितना आएगा, माइनस एक आएगा, है ना। तो यही तो था ना, कह रहा था यम का मान निकालना है, यक्स और वाई का मान निकालना है। नोट कर लीजिए, बस इतना ही थी पूरी प्रक्रिया। जल्दी करें, आगे बढ़ते हैं फिर हम। हो गया ना इतना, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन पे हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। ध्यान देना, क्वेश्चन नंबर थर्ड की राम कहानी मैंने नहीं लिखा है, लेकिन हमने कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट लिखा है। थर्ड का पहला पार्ट क्या है, ध्यान से सुनना साथियों। थर्ड नंबर जो मेन क्वेश्चन है वो कुछ ऐसा है, कह रहा कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाइए। समस्याओं का मतलब ये जो कहानी लिखी गई है इसको पढ़ के रैखिक समीकरण का युग्म बनाइए और उनके हल प्रतिस्थापन विधि से ज्ञात कीजिए। मतलब ये जो स्टोरी दी गई है इसके समीकरण बनाइए और उनको प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। तो चलिए ये स्टोरी क्या है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए कक्षा दस की एनसीईआरटी मैथ में ये क्वेश्चन है आपके बुक में सभी के। दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी की तीन गुनी है, तो उन संख्याओं को ज्ञात कीजिए। ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं साथियों, मान लेते हैं। क्या मानेंगे, माना संख्याएं क्या हैं, यक्स तथा वाई हैं। संख्याओं को क्या मान लिया मैंने, यक्स और वाई मान लिया। अब देखना क्या कहता है, पूरा क्वेश्चन समझना। कह रहा कि उन दोनों संख्याओं का अंतर 26 है। अब नीचे लिखिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। तो साथियों अंतर का मतलब होता है घटाना, इसका मतलब x माइनस वाई इक्वल कितना है, 26 है। ये समीकरण एक हो गया। दूसरी शर्त के अनुसार यहाँ पर लिख लो दूसरी स्थिति, सेकेंड स्थिति।
कह रहा है कि और एक संख्या दूसरी की तीन गुनी है, तो चलो भाई एक संख्या जो है वो दूसरी की तीन गुनी है, मतलब कि x इक्वल तीन वाई, ये समीकरण दो हो गया। दोनों समीकरण बन गए दोनों स्थिति में, है ना। अब क्या करेंगे, अब हमारे पास एक बहुत अच्छा चांस है कि हम समीकरण जो दो से यक्स का मान निकला है उसे रख के, प्रतिस्थापन का मतलब ही यही होता है, प्रतिस्थापन में यही तो करते आए हैं ना, यक्स या वाई किसी एक का मान निकाल लेते हैं एक तरफ, बाकी जो बचता है उसे दूसरे में ढकेल देते हैं। तो लिखिए अगला स्टेप इधर से लिखिए, समीकरण दो से यक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, तो यक्स माइनस वाई इक्वल छब्बीस, तो यक्स का मान है तीन वाई माइनस वाई इक्वल छब्बीस, तो साथियों ये दो वाई इक्वल छब्बीस हो जाएगा, वाई इक्वल तेरह आएगा, थर्टीन आएगा ना, क्योंकि टू उधर जाएगा कट जाएगा। सिंपल सा है यार, देखो वाई का मान आ गया, यक्स का मान अभी नहीं आया। अब क्या करोगे, समीकरण एक में रखे थे ना, अब लिखो इधर आगे तीसरा स्टेप में, इसको लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो हम मिटा देंगे। वीडियो को रोक करके लिख लिया करिए, अगर हम कभी जल्दी मिटा दें, नहीं लिख पाए हो ना, तो वीडियो को पीछे करके लिख लिया करिए, क्योंकि आप सभी ऑनलाइन देखते हो ना, इतना मालूम होना चाहिए कि अगर कोई चीज़ मिट गया तो वीडियो को आप अपने मोबाइल फ़ोन में लेफ़्ट साइड टच करेंगे दो तीन बार तो पीछे हो जाएगा। लिखिए y का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, समीकरण दो था x इक्वल तीन वाई, तो x इक्वल तीन गुणा y का मान तेरह, तो x इक्वल कितना हो गया उनतालीस। क्या कह रहा था, इन समस्याओं को हल कीजिए और वो भी प्रतिस्थापन विधि से। आ गया ना, हो गया, लेकिन संख्याओं के बारे में बात की गई थी, तो यहाँ पर आप लिख सकते हो, अतः पहली संख्या, पहली संख्या यक्स इक्वल उनतालीस तथा दूसरी संख्या y इक्वल तेरह है। इस तरह से ये साथियों आपका तीसरा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है। आप इसे रोक करके लिख लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है। और फिर आप आगे सीखते रहिए। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती। साथियों कोशिश करने से नहीं हारना, पूरा अंक आएगा यार, टेंशन मत लो बस परीक्षा के लिए जो भी आ रहा है रट डालो, चट डालो एकदम से, ठीक ना, देख लो बस। और एक सबसे बड़ी बात, आपकी बोर्ड की परीक्षा अगर होने वाली है तो आप मॉर्निंग में उठ के पढ़ने की कोशिश करिए, और हाँ, सोने से पहले थोड़ा देर ज़रूर पढ़िए। जो भी चीज़ याद करना है उसको पढ़िए सोने के पहले, और उठने के बाद याद करने वाली चीज़ें सबसे पहले पढ़िए। मैथ लगाने का काम सबसे बाद में करिए, क्योंकि जो चीज़ें याद होती हैं ना, जब आप बिस्तर से उठते हो उस समय अगर कोई चीज़ पढ़ते हो तो याद रहती हैं। अगर आप उठने के बाद तुरंत पढ़िए, कुछ मत करिए, बाद में जाइए वॉशरूम वगैरह कहीं भी जाइए, बाद में जाइए, लेकिन उठने के बाद चाहे पाँच ही मिनट पढ़िए, लेकिन जैसे आँख खुले कुछ ना कुछ ज़रूर पढ़िए। इसके आगे देखना, ये एक्सरसाइज पूरा हो गई है। इसमें साथियों जो और भी क्वेश्चन है उनको ध्यान से समझ लो कैसे करना है, मैं बता दे रहा हूँ। देखिए इसमें जो अगला क्वेश्चन है दूसरा नंबर, वो कह रहा है कि दो संपूरक कोणों में से बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है। दो संपूरक कोणों में से बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, तो बताइए उन कोणों की माप क्या है। इसमें क्या करोगे, इसमें सिंपल सी बात है यार, संपूरक कोणों में से बड़ा कोण को यक्स मान लो, बड़ा कोण को यक्स मान लो, छोटा कोण वाई हो जाएगा। फिर प्रश्नानुसार दूसरी स्थिति जो कह रहा है उसके अकॉर्डिंग चलोगे तो यक्स माइनस वाई इक्वल अठारह डिग्री हो जाएगा, ये समीकरण एक हो जाएगा। और फिर अधिक की बात बोल रहा है, यक्स प्लस वाई इक्वल क्या कर लोगे, 180। ये एक्स प्लस वाई 180 क्यों होगा, 180 इसलिए होगा साथियों क्योंकि संपूरक कोणों का जो योगफल है वो 180 अंश होता है, ठीक ना। संपूरक कोणों का योगफल 180 अंश होता है। पहली शर्त के अकॉर्डिंग तो आप इसको x माइनस वाई इक्वल अठारह डिग्री कर लोगे, लेकिन संपूरक कोणों का जो योग है 180 होता है, तो आप x प्लस वाई इक्वल एक सौ अस्सी करोगे, दो समीकरण बन जाएंगे, हल कर लेना बस हो गया। उसके बाद तीसरा जो कह रहा है उसको भी ध्यान से सुन लो। कह रहा तीसरा कि एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छः गेंदें अड़तीस सौ रुपये में खरीदी, बाद में उन्हें तीन बल्ले और पाँच गेंदें सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी, तो प्रत्येक गेंद का मूल्य बताओ। देखिए ध्यान देना, इसमें कुछ नहीं करना है, बहुत ही आसान है। इसमें आप ये मान लो पहले बल्ले और गेंद का मूल्य अलग अलग मान लो, पाँच गेंद सात गेंद का बाद में करना, पहले सिर्फ और सिर्फ बल्ले और गेंद का मानो। तो साथियों इसमें क्या करोगे, इसमें आप लिखिए, मान लीजिए कि माना एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपये और एक गेंद का मूल्य वाई रुपये। तो पहली शर्त के अनुसार क्या हो जाएगा, कह रहा था कि क्रिकेट के कोच ने सात बल्ले तथा छः गेंदें अड़तीस सौ में खरीदी, तो सिंपल सी बात है सात एक्स धन छः वाई इक्वल क्या हो जाएगा, अड़तीस सौ हो जाएगा। ये हो गया। दूसरी स्थिति कह रहा था कि तीन बल्ले और पाँच गेंदें सत्रह सौ पचास में खरीदी, तो यार सिंपल सी बात है तीन गेंद और पाँच बॉल खरीद रहा है तो तीन एक्स धन पाँच वाई इक्वल सत्रह सौ पचास रुपया हो गया। ये दो समीकरण बन गए और इनको क्या करोगे आप फटाफट हल्का डालो।
हाँ, यक्स और वाई के जो मान आ जाएंगे वही हो जाएंगे उत्तर। साथियों ये बहुत ही मुश्किल भरे टाइम में क्लास रिकॉर्ड होती है, अगर कहीं कुछ गड़बड़ होता है तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं, हमारी कोशिश होती गड़बड़ ना हो। रात्रि के दो बजकर सोलह मिनट इस समय हो चुके हैं, लेकिन सुबह आपको ये क्लास मिले इसलिए हमारा उद्देश्य होता है कि आपको क्लास दिया जाए किसी भी तरह से। देखो लाइट बंद हो जा रही क्या है ना, दो बजकर सोलह मिनट हो चुके हैं, तो काफ़ी लेट हो जाता है। टेंथ की मैथ आपकी नहीं चल रही थी समय की कमी की वजह से, लेकिन हमारी फिर भी यही कोशिश है कि समय मिले और या ना मिले लेकिन आपकी क्लास जो है वो चलनी चाहिए, है ना। तो आप देखना ना भूलिएगा PVR study ग्रुप, जो चैनल का नाम पहले था वो PVR study 3.0 रख दिया गया है और इस पर आपको कक्षा 12 और 10 की दोनों एनसीईआरटी मिलेगी। कक्षा 12 की एनसीईआरटी मैथ आप इसी चैनल पर सुबह 9 बजे से देख सकते हैं, सुबह 9 बजे से। चलते हैं फिर, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन ऑन करिएगा। और हाँ, अगर आपको पूरा मैथ पढ़ना है तो ऊपर देखो साइड में लिखा है PVR study apps, PVR study apps play store पर फ्री में उपलब्ध है, उसे इंस्टॉल कर लेंगे तो वहाँ पर आपको कंप्लीट क्लास मिल जाएगा। किसी प्रकार की टेक्निकल इशू अगर आती है तो ऊपर दिए गए व्हाट्सएप और कॉल के नंबर पर हमसे संपर्क करें। चलते हैं फिर, जय हिंद, शुभ रात्रि।